आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Relationships in an ecosystem can be depicted through. पूछा गया है कि ecosystem के जो रिलेशंस होते हैं उसको हम लोग किस हिसाब से यहाँ पे शो कर सकते हैं। तो बेसिकली रिलेशंस जो कि ecosystem में पाए जाते हैं ये बहुत किस्म के होते हैं, जिनमें पहला होता है पिरामिड ऑफ एनर्जी। यहाँ पे ये बताया जाता है कि कितना परसेंटेज ऑफ एनर्जी जो है वो एनवायरनमेंट में लॉस हो रहा है और कितना परसेंटेज ऑफ एनर्जी जो है ये पास ऑन हो रहा है to the next trophic level. तो ये एनर्जी जो होता है पिरामिड ऑफ एनर्जी, ये बेसिकली टेन परसेंट लॉ पे बेस्ड रहता है, जिसमें कहा जाता है कि सिर्फ ten percent of the energy जो है वही नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल पे काउंट अप होता है या फिर ट्रांसफर होता है। तो इसीलिए ये एक कॉन्स्टिट्यूशन है रिलेशनशिप का ecosystem में। वहीं नेक्स्ट अगर देखें तो यहाँ पे है पिरामिड ऑफ बायोमास, जो कि कैलकुलेट करता है वेट ऑफ ऑर्गेनिजम्स का, और ऑर्गेनिजम्स के वेट से ये रिलेट करता है कि कितना परसेंट एनर्जी जो है वो ऑर्गेनिज्म के थ्रू पास आउट हो रहा है। और ये भी एक क्राइटेरिया होता है जो कि ecosystem में रिलेशनशिप्स को मेजर करता है। वहीं पिरामिड ऑफ नंबर जो है ये कैरेक्टराइज्ड करता है जो भी यहाँ पे कितने भी number of species each group में या फिर ईच ट्रॉपिक लेवल में पाए जाते हैं, और इसी ईच ट्रॉपिक लेवल के नंबर ऑफ ऑर्गेनिजम्स को यहाँ पे जॉट डाउन किया जाता है और फिर पिरामिड जो है वो बनाया जाता है, जो कि एक कॉन्स्टिट्यूएंट है रिलेशनशिप ऑफ ecosystem का। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि यहाँ पे तीनों जो है वो नेसेसरी है। तो इसलिए जो last option all of the above है उसी को हम टिक कर लेंगे और वही हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।